यदि आपके पास धाई एकड जमीन है तो आप समनुवित कृष्षी माडल से साड़े तीन से चार लाख रुपे तक साला ना कमा सकते हैं इस माडल की खास बात ये है कि इससे आपको हर दिन आय प्राप्त होगी बारती कृष्षी नुसंधान संस्थान के सश्य विज्ञान संभाग द्वारा विक्सित किया गया ये माडल लगू और सीमांत किसानों के लिए राम बाड है समनुद कृष्षी प्रणाली कैसे लगू और सीमांत किसानों का जीवन बदल सकती है इसकी पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे लेकिन इससे पहले यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इससे सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे हमारे देश में 50 से 60 प्रतिसत लगू और सीमान्त किसान है जिनके पास 2 या 3 एकड़ ही जमीन है केंदर सरकार 2022 तक इन किसानों की आयत दुगनी करना चाहती है आखिर ये आयत दुगनी होगी कैसे इसका जवाब है समन्वित क्रशी प्रणाली आधारित खेती ये है भारतिय क्रशी नुसंधान संस्थान पूसा नई दिल्ली में स्थित समन्वित क्रणाली आधारित फार्म इस क्रिशी फार्म में समनवित खेती से एक साल में 3.5 से 4 लाख रुके तक की आय ली जा रही है समनवित क्रिशी प्रणाली में प्रंपरागत फसलों के साथ ही फल, सबजियां, फूल, मचली, बतक, मुर्गियां, डेरी, गोबर गैस और क्रिशी वानी की एक साथ की जाती है इन सबसे बारो महिने आय प्राप्त होती है और एक परिवार को रोजगार भी मिलता है समनवित क्रिशी प्रणाली माडल फार्म को देख रहे हैं I.A.R.I. के सच्छे विज्ञान संभाग के प्रधान वैग्यानिक डॉक्टर राजीव कुमार सिंग आई ये इन ही से जानते हैं कि समनवित क्रिशी प्रणाली से कैसे 4 लाख रुपे तक की आय ली जा सकती है और इस माडल के थ्रू जो है क्योंकि इसमें आप देखेंगे जहां पे पांच से साथ फेमिली मेंबर हैं तो उनके लिए ये जो है एक हेक्टर एरिया आनि 2.5 एकड़ का एक EIFS माडल है यानि समनवित माडल जो है और इसमें करीब करीब जो है आपके साथ कंपोनेंट है तो सरुपरतम अगर किशान भाई आपके पास एक हेक्टर छितरफल एरिया है तो उसमें 0.7 हेक्टर एरिया आपको फसल मिलेना है फसल जैसे कि आपका धान्य है दलानी है तिलानी है सबजियां है फल फूल है ये जो चीजे जो है आपको 0.7 हेक्टर एरिया मिलेना है और उसके साथ साथ दूसरा कंपोनेंट जो है मचली पालन है तो 1000 स्कौार मिटर एरिया जो है आपका मचली पालन में है और उसमें आपको बताना चाहूँगा कि तीन प्रजातियां है मचली की जो कतला, रोहू और म्रिगल इसमें है और इसकी जो छमता है करीब 2000 से 22,000 फिंगर यह जो है हम प्रियोग में लाते हैं और यह एक साल में करीब करीब हमको 10 से 12 कुंटल मचली मिल जाता है तो इसके साथ आपको बताना चाहूँगा किसान भाई कि जो आप देख रहे हैं तलाब में जो बत्तक है बत्तक पालन भी इसके साथ किया गया है तो तलाब के अंदर बत्तक की जितनी गती होगी मोमेंट होगी उससे क्या होता है कि आक्सीजन की मात्रा जादे बनती है तो आक्सीजन की मात्रा जादे बनेगी तो उसमें जो मचली की जो ग्रोथ होती है ब्रिदी होती है अच्छी होती है इसके साथ आपका जो है डक्स पालन हम किये हुए है और डक्स से क्या होता है कि यह दोनों परपच के लिए हम लेते हैं एक और मीट के लिए तो इससे हम अभी इस समय जो है अंडे का उत्पादन ले रहे हैं जो प्रजाती इसकी है खाकी केमबल है और इससे करीग करीब 280 से 300 अंडे जो है हमको प्राप्त हो जाते हैं और हमारा यहां पर बिक्री केंद्र है जहां से 10 रुपीय प्रती एक के हिसाब से जो हमारा अंडा बिग जाता है इसी के साथ इसी तलाप पे जो है आप देखेंगे एक हमारा इंटरप्राइज पॉलेटरी है जो उसमें जो है करीब करीब एक हेक्टर एरिया के हिसाब से जो है उसम से 200 अंडे प्राप्त होते हैं और एक अंडा जो है दस रुपिया हमारे सेल काउंटर से सेल हो जाता है इसी के साथ जो है किसार भाई आपको बताना चाहूंगा कि एक डेरी पालन भी इसी का एक इंटरप्राइज है तो यहां पे एक हेक्टर के हिसाब से तीन क्रास बीट गा क्योंकि उसमें चाहिड कर्या जो भी घोता है और उसके साथ 20 रीट रहाप पानी मिक्स करके जिस cách एक दिन का जो फार्म पैमली जो साथ मेंबर हैं तो उनके लिए जो धीन भर जो नास्ता है आपका लंच है और डिनर है यह तीनों उस से उसका मीट आउट हो जाता है इसी के साथ आप देखेंगे क्योंकि यह वाले पवद्धे लेते हैं जिसमें आपका अमरुद है आम है किन्नू है केला है पपीता है तो इस तरह के पवद्धे हम यहां पर लेते हैं जो अम्रुद की पर जातिया है एलाहाबाद सफेदा है, हिसार सफेदा है, स्वेता है, यह प्रजातिया किशान भाई ले सकते हैं, अगर आपको कलर मिल लेना है तो एक ललिद वराइटी है, CSIH लखनव की, और आप देखेंगे इसी के साथ जो बाउंडरी पर, जो कंट्री बीन जीस को हम सेम कहते हैं, और यह एक सिजन में हमको 8 से 10 कुंट्रल सेम जो है कि उत्वादन मिल जाती है, तो किशान भाई उसको आप ले सकते हैं, उसमें लागत बहुत ही कम है, और आपको मुनाफ़ा जादा है, इसी के साथ जो बाउंडरी प्लांट है, वहां पर हमने किनू लिया हुआ है, और किनू से हमको जो है करीब करीब 10 से 12 जार रुपया जो है, हमको आमदनी हो जाती है, तो किशान भाई इसी के साथ एक एग्रोफारेस्टी है, वह भी कमपोनेंट है, जिसमें ड्रमिस्टीक या साइजन जिसको बोलते हैं, या मुरिंगा आपका लीजिए, तो ये मेडिशनल वैल किशान भी बहुत अच्छी है, इसी के साथ आप देखेंगे, ये तो रह हमारे मॉडल, और सबसे बड़ा इससे क्या है, एक तो जो मिर्दा का स्वास्त है, वो सुधरती है, पौलूशन फ्री है, आपको राउंड येर, पूरे साल आपको रोजगार मिल ला है, तो इसको क आपको बताना चाहूगा, कि एक तो ये हो गया, दूसरा हो गया, कि किशान भाई, आपके पूरे फेमिली को साल भर रोजगार इसमें मिल रहा है, दूसरा आपका पौलूशन फ्री है, तो इस तरह से जो आप करेंगे, तो आपको जो है, समनमित क्रिसी पढलाली से आपको लाब अच्छा मिलेगा, और ये भी ध्यान देजिए, कि जहां फिस पौंड पानी है, आपको एक सवा महिने के अंदर इस पानी को आपको फसलों में परियोग करने के बाद इसमें पानी फिर भरना है, तो इस तरह से अगर आप करते हैं, तो आपको पूरे साल इसका मेन है कि कम से कम प्रति दिन किशान भाई को आठ सो से लेके एक हजार रुपिय की इनकम प्राप्त होती रहे, जय हिंग, जय भारत किसान भाईयो, आप भी यदि समनुवित खेती करना चाहते हैं, तो आई ए आर आई के सच्छे विज्ञान संभाग से संपर्ख कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है, तो ज्यादा से यादा लाइक और शेर जरूर करें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले